हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग। मैं हूं आपका दोस्त पुष्पेंद्र सिंह फ्रॉम pariksha drishti, परीक्षाओं पर पैनी नजर। और जैसा कि आप लोग जेल वार्डर के लिए बहुत ज़्यादा परेशान थे कि सर मेरा जेल वार्डर का एग्जाम है अगले महीने, बहुत कम समय बचा हुआ है। इतने सारे आप लोगों के व्हाट्सएप पे मैसेज आ रहे थे, कोई कॉल कर रहा था कि सर एग्जाम डेट आने वाली है, क्या वो कंफर्म है न्यूज या कंफर्म नहीं है, या फिर जिस तरह से न्यूज़पेपर में यूपीएसआई के लिए हमेशा फर्जी खबरें निकलती रहती हैं, क्या इस बार भी ऐसा ही तो नहीं कि यूपी जेल वार्डर के लिए भी ऐसी फर्जी खबर निकल रही हो। तो बहुत सारे आपके क्वेश्चंस थे, तो मुझे लगा कभी एक एक स्टूडेंट को आंसर देना तो पॉसिबल नहीं हो पाएगा, तो क्यों ना एक वीडियो बना के सारे प्रश्नों के जवाब आप लोगों को दे दिए जाएं। तो आइए आज हम लोग वीडियो को शुरू कर देते हैं। और यदि वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक करना मत भूलिएगा। और जो आपके दोस्त हैं जो जेल वार्डर की तैयारी कर रहे हैं, जो इन अफवाहों से परेशान हैं, उनको भी ये वीडियो जरूर शेयर करिएगा, ताकि वो भी बिल्कुल सारे प्रश्न जो उनके हों सारे स्पष्ट क्लियर हो जाओ, बिल्कुल पारदर्शी हो जाए, ताकि उनको भी कोई समस्या ना हो एग्जाम की तैयारी करने, वो भी टेंशन फ्री होगी। तो आइए स्टार्ट करते हैं। देखिए हम आज जो बताने वाले हैं जिसमें जेल वार्डन और फायरमैन भर्ती परीक्षा के बारे में बताएंगे, जिसमें हमारे तीन पद थे। एक तो जेल वार्डन का था, दूसरा फायरमैन का था और तीसरा हमारा जो पद था वो घुड़सवार का पद था, ठीक है ना। इन तीन पदों के बारे में आप हम लोग जानने वाले हैं। तो देखिए आज का हमारा जो पहला प्रश्न है वो क्या है, जो आप लोग प्रश्न मुझसे पूछ रहे थे कि सर आ, ये बताइए वो बताइए, तो हम कुछ महत्वपूर्ण सवालों की जवाब आज जानने वाले हैं। तो आप लोगों का जो पहला प्रश्न था जो सबसे ज्यादा बार आया है वो ये आया है कि सर इस बार कितने फॉर्म भरे गए हैं। देखिए आप लोगों को तैयारी करने से तो कम मतलब होता है, लेकिन ये जरूर जानना होता है कि फॉर्म कितने भरे गए हैं। जब फॉर्म ज्यादा भरे जाते हैं तब आप लोगों को प्रेशर बनता है, अरे यार इतने फॉर्म भर गए, अब क्या करूंगा, अब तो मुझे और पढ़ाई करनी पड़ेगी। मैं अभी तक जहां छह से सात घंटे पढ़ाई कर रहा था, अब तो मुझे आठ दस घंटे पढ़ाई करनी पड़ेगी, क्योंकि एग्जाम का भी सिर्फ एक महीने बचा हुआ है, इतने कम समय मुझे पढ़ाई करनी है। तो बेटा जो इस बार फॉर्म भरे गए हैं वो अप्रॉक्स तो मैं एग्जैक्ट नहीं बता सकता हूं, अप्रॉक्स मुझे भी जानकारी नहीं मिल पाई है, लेकिन मुझे भी यह बताया गया है कि साढ़े छह लाख से सात लाख के बीच फॉर्म पड़े हुए हैं, ठीक है ना, इसके बीच में फॉर्म पड़े हुए हैं। तो अब समझ जाइए कि कितना ज्यादा कंपटीशन होने वाला है, कितना ज्यादा कंपटीशन होने वाला है। जबकि अभी पिछली भर्तियां कांस्टेबल की हुई थी, बहुत सारे बच्चे उसमें हो गए, और जो सेकंड बैच था, सेकंड बैच अभी भी ज्वाइनिंग के लिए वेट कर रहा है, उनको ज्वाइनिंग नहीं मिली है, ठीक है ना। तो बहुत से बच्चे हैं जो वो वाले जो हैं जो सेकंड बैच के, वो लोग भी इसका एग्जाम देंगे, ठीक है ना। तो आपके क्या है कि फॉर्म तो भी भरा था उन्होंने, लेकिन ये समझ लीजिए कि साढ़े छह लाख से सात लाख यदि फॉर्म पड़े हैं तो एग्जाम कितने बच्चे देंगे, तो ये ध्यान दीजिएगा। तो एग्जाम देने की जो संभावना है ना, वो मेरे अकॉर्डिंग से पांच से छह लाख बच्चों की है, इससे ज्यादा एग्जाम नहीं देने वाले हैं, क्योंकि बहुत से बच्चे हैं सेकंड बैच वाले जो कि इस एग्जाम को ड्रॉप कर रहे हैं, क्योंकि वो सिर्फ ज्वाइनिंग का वेट कर रहे हैं, ठीक है ना। चलिए अब हम आते हैं नेक्स्ट प्रश्न पर, कि आपका अगला प्रश्न क्या है। देखिए अच्छा एक चीज और बता दें कि यदि कुछ बच्चों की जानकारी ना हो, कुछ बच्चों की जानकारी ना हो, वो ये है कि पद कितने थे सर। तो देखिए पद का ध्यान दे लीजिए कि कितने थे। देखिए जो हमारा पहला था जेल वार्डन वाला, जो जेल वार्डन वाला था पद, वो जेल वार्डन के कुल 3012 पद थे। कितने? 3012। और जो हमारी फायरमैन की पोस्ट थी, फायरमैन वाली पोस्ट थी, उस फायरमैन के लिए कुल 2065 पद थे, है ना, थे क्या हैं। अब हमारा तीसरा पद कौन सा था? घुड़सवार का था। तो घुड़सवार में केवल और केवल कितने पद हैं? केवल और केवल 102 पद हैं। तो हॉर्स राइडिंग जो हमारी थी, और हॉर्स राइडिंग में ही सबसे कम पद थे। तो सबसे ज्यादा जो बच्चे हैं वो जेल वार्डन के लिए ही अप्लाई किए थे, ठीक है ना। और दोनों के लिए अलग अलग अप्लाई किए थे, ये भी याद हो, इसकी फीस आपने अलग दी थी, इसकी फीस अलग दी थी, ठीक है ना। अभी बच्चों के बहुत करीब अलग अलग पेपर भी होगा क्या, तो उसके बारे में हम लोग अभी बात करेंगे। अब जो हम सेकंड नंबर पे जो हमारा क्वेश्चन था, जो आप लोग मुझे पूछ रहे थे कि आपका पेपर किस शहर में होगा। सर इस बार कोरोना है, कोविड 19 के कारण क्या हमारा जो सेल्फ सेंटर पड़ जाएगा, क्या हमारे शहर में सेंटर पड़ेगा या दूसरे शहर में सेंटर पड़ेगा, ठीक है ना। तो देखिए परीक्षा ने, परीक्षा आयोग जो है हमारा, उसने क्या किया है, उसने कुल 10 सेंटर बनाए हैं। कितने बनाए हैं? केवल और केवल 10 सेंटर बनाए, उन 10 सेंटर पर ही परीक्षा कराएगा। पहला आगरा है, फिर कानपुर है, फिर लखनऊ है, प्रयागराज है, वाराणसी है, इधर गोरखपुर है, बरेली है, मेरठ है, गौतम बुद्ध नगर है और गाजियाबाद है। ये कुल 10 सेंटर हैं, इन 10 सेंटर पर ही आपकी परीक्षा होनी है, यानी इन 10 जिलों में ही सेंटर बनाए गए हैं, इनके इतर कोई और सेंटर नहीं दिया गया है, ठीक है ना। तो हमारी ये बात भी क्लियर कि भैया केवल 10 जिलों में ही हमारे परीक्षा केंद्र बने हुए हैं। अब आती है अगली बात। अगली बात यह आती है कि परीक्षा कितने केंद्रों पर होगी। अभी तो मैंने बताया कि 10 जिलों में होगी, तो अब बात आती है कि सर जो 10 जिले हैं, इन 10 जिलों में क्या पूरे जिले में सेंटर होंगे? क्योंकि इतने बच्चे एग्जाम कराना इतना आसान काम तो है नहीं है कि भाई हर जगह भाई एग्जाम करा देंगे। तो भैया इन्होंने जो 10 जिले बनाए हैं, इन 10 जिलों में भी टोटल 401 केंद्र बनाए हैं। कितने सेंटर हैं इनके? 401, यानी 10 जिलों में 401 सेंटर बनाए हैं इन्होंने, ठीक है ना। ये जो परीक्षा केंद्र है, तो अब देख लीजिए भाई इनके सेंटर भी बहुत कम है, इनके सेंटर भी बहुत कम है, समझ रहे हैं। तो आप सोचेंगे भाई कैसे होगा एग्जाम, तो भैया इनको आप शिफ्ट वाइज में कन्वर्ट करेंगे, ठीक है, शिफ्ट में एग्जाम होंगे। चलिए अब आता हमारा अगला प्रश्न। अब अगला प्रश्न ये है आप लोगों का कि पेपर सर कितने शिफ्ट में होगा, क्योंकि जब 10 जिले हैं, केवल 401 केंद्र हैं, तो परीक्षा एक बार में होना तो संभव है ही नहीं है, क्योंकि बच्चे भी बहुत हैं, ठीक है ना। तो इन्होंने क्या किया है, इन्होंने क्या किया है कि परीक्षा की तिथि आपको 2 दिन दे दी है, एक 19 तारीख दी है और दूसरी दी है 20 तारीख, यानी 19 और 20, दिसंबर को ही ये आपका एग्जाम कराएंगे, ठीक है ना। दो दिन आपका एग्जाम चलेगा। अब दो दिन में शिफ्ट कितनी चलेंगी, तो भैया चार शिफ्ट में एग्जाम होगा, ठीक है ना। कैसे, 19 तारीख में दो शिफ्ट हो जाएंगी, एक फर्स्ट शिफ्ट हो जाएगी, एक सेकंड शिफ्ट हो जाएगी। इसी तरह 20 तारीख में भी दो शिफ्ट हो जाएंगी, एक फर्स्ट शिफ्ट हो जाएगी और दूसरी सेकंड शिफ्ट हो जाएगी। यानी कि क्या हो जाएगा, आपके चार सेट पेपर बने होंगे, उन चार सेट पेपर को अलग अलग पाली में कराया जाएगा, यानी चार पालियां होंगी आपकी। अब यहां पर एक बहुत बड़ी बात आती है, वो ये आती है कि सर ऐसा तो नहीं है, ये तो बड़ी दिक्कत वाली बात हो गई हमारे सिलेक्शन को लेके, ये तो बिल्कुल हमारे साथ धोखा हो रहा है। हाँ, कभी ऐसा ना हो जाए कि भैया 19 का फर्स्ट शिफ्ट का पेपर बहुत टफ आ जाए, सेकंड वाला आसान आ जाए। हाँ, 20 वाले का बहुत फर्स्ट शिफ्ट आसान आ जाए और सेकंड वाला बहुत टफ आ जाए, तो बड़ी समस्या है, क्योंकि सेम क्वेश्चन तो दे नहीं सकते हैं। सेम क्वेश्चन दे देंगे तो भाई जो 19 की फर्स्ट वाले दे के आए हैं वो जब बाहर निकलेंगे तो सेकंड वाले और ये 20 वाले सब मिला लेंगे कि अरे यार ये ये क्वेश्चन आ रहे हैं, लाओ यही इसी को रट लेते हैं, तो ये भी संभव नहीं है। तो क्वेश्चन जब आपके अलग अलग होंगे तो उनका लेवल भी तो अलग अलग हो जाएगा, तो परेशान होने की जरूरत नहीं है। जिस शिफ्ट का पेपर टफ होगा और जिस शिफ्ट का पेपर आसान होगा तो इसमें नॉर्मलाइजेशन की प्रक्रिया अपनाई जाएगी, ठीक है ना। इसमें क्या अपनाई जाएगी, आपकी नॉर्मलाइजेशन की प्रक्रिया अपनाई जाएगी। यानी कि जिस शिफ्ट में पेपर आसान आया है उसमें स्कोरिंग क्या हो जाएगी, कम की जाएगी, और जिस शिफ्ट में पेपर टफ आएगा उसकी स्कोरिंग ज्यादा कर दी जाएगी, ठीक है ना। तो इसमें भी आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। अब हमारा अगला प्रश्न क्या था, जो आप लोगों का बहुत चहेता प्रश्न था कि सर पेपर एक होगा या दो होगा, है ना। बहुत मैसेज आया, सर मैंने तो दो एग्जाम के लिए फीस दी थी, मैंने जेल वार्डन वाले के लिए फीस दे दी थी और मैंने फायरमैन वाले के लिए दी थी, तो क्या मुझे दो बार एग्जाम देना पड़ेगा या एक एग्जाम में ही काम चल जाएगा? आया ना दिमाग में बात, ठीक है ना। कुछ लोग तो बच्चे होंगे कि अरे अभी तो दिमाग में बात ही नहीं आई होगी ये, तो परेशान मत होइए, और जिनके दिमाग में आ गई है वो भी परेशान मत होइए, इसमें कुछ नहीं है, आपका पेपर केवल और केवल एक होगा। यदि आपने जेल वार्डन वाले के लिए और फायरमैन वाले के लिए, ठीक है ना, आखिर घुड़सवार वाले की फीस दी नहीं आप लोगों ने, फायरमैन वाले के लिए यदि आपने दोनों के लिए फीस दी है, आपने फीस क्या की है, आपने फीस इसके लिए भी दे दी है और इसके लिए भी दे दी, दोनों के लिए दे दी है, तो परेशान मत होइए। अब यहां पर होगा क्या, यहां पर आपकी परीक्षा तो केवल एक होगी, समझ रहे हैं, परीक्षा तो केवल एक ही होगी। अब बात आती है कि भाई कैसे क्या किया जाएगा इसमें जब परीक्षा एक होगी, तो जिसकी ज्यादा मेरिट होगी, ध्यान देना, जिसकी ज्यादा मेरिट होगी उसको ही क्या किया जाएगा, उसको प्रेफरेंस दे दिया जाएगा। जैसे सपोज that, suppose that कि जेल वार्डर वाली जो है इसकी मेरिट कितने पे चली गई, मान लो इसकी मेरिट चली गई 201 नंबर पे, ठीक है ना, और फायरमैन वाली कितनी चली गई, ये चली गई आपकी एक सौ नवासी नंबर पे।
ठीक है ना। अब यदि आपने केवल और केवल फायरमैन के लिए अप्लाई किया हुआ है, ध्यान देना, यदि केवल आपने फायरमैन के लिए अप्लाई किया हुआ है तो आपके नंबर यदि क्या वो एक सौ नवासी से ज्यादा भी चले गए ना तो भी आपको जेल वार्डर नहीं दिया जाएगा। क्यों नहीं दिया जाएगा? क्योंकि आपने इसके लिए तो अप्लाई नहीं किया है, आपने तो अप्लाई किया है केवल किसके लिए? फायरमैन के लिए, ठीक है। लेकिन यदि आपने दोनों के लिए अप्लाई किया है तो यदि आपके नंबर एक सौ नवासी से ज्यादा जा रहे हैं तो आपको जेल वार्डर में जगह मिल जाएगी, लेकिन अप्लाई नहीं किया तो नहीं मिलेगी, ठीक है ना। लेकिन दूसरी बात यहीं पे, आपने सिर्फ और सिर्फ जेल वार्डर के लिए अप्लाई किया है और फायरमैन के लिए अप्लाई नहीं किया है, लेकिन आपके जो मार्क्स हैं वो दो सौ एक से कम जा रहे हैं तो आपको फायरमैन मिल जाएगा। यानी कि जिन लोगों ने दोनों के लिए अप्लाई किया है उनका थोड़ा सा बेनिफिट हो जाएगा कि उनको जेल वार्डर के लिए प्रेफरेंस मिल जाएगी, और जिसने सिर्फ और सिर्फ क्या किया, फायरमैन के लिए दिया है, उनको लिए नहीं मिलेगी, ठीक है ना। तो यहां पे फायदा सिर्फ एक ही लोगों का हुआ है जो थोड़ा दिमाग लगा के केवल और केवल जेल वार्डर के लिए फीस दिए थे, समझ रहे हैं, क्योंकि जेल वार्डर में नहीं हुआ तो फायरमैन वाले में तो हो ही जाएगा, ठीक है ना। तो परेशान मत होइएगा, केवल केवल एक ही परीक्षा होनी और मेरिट के आधार पे आपको दोनों पोस्ट का प्रेफरेंस मिल जाएगा, ठीक है। चलो अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या था। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों का था कि पेपर में क्या क्या आएगा और कितने प्रश्न आएंगे, क्योंकि जब आपका नोटिफिकेशन जारी हुआ था उस नोटिफिकेशन में तो बताया ही नहीं गया था। उस नोटिफिकेशन में तो केवल कह दिया था भैया डेढ़ सौ प्रश्न आएंगे और तीन सौ नंबर के होंगे, लेकिन क्या पूछा जाएगा ये तो उन्होंने बताया ही नहीं, किस सब्जेक्ट से कितने प्रश्न पूछे जाएंगे ये भी नहीं बताया। तो आइए थोड़ी सी इस पे भी हम लोग क्या कर लेते हैं, बात कर लेते हैं, ठीक है ना। देखिए थोड़ी सी इस पे बात कर लेते हैं। देखिए इसमें जो आपका आएगा चार सब्जेक्ट आएंगे। कितने सब्जेक्ट आएंगे आपके इसमें? टोटल और टोटल चार सब्जेक्ट पूछे जाएंगे। पहला तो आपका जीके हो गया, ठीक है ना, दूसरा आपका maths हो गया, तीसरा आपका रीजनिंग हो गया, और चौथा पार्ट आपका क्या हो गया, चौथा पार्ट आपका हिंदी का हो गया। ये आपके चार सब्जेक्ट पूछे जाएंगे। और उसमें बोला क्या गया था आपके नोटिफिकेशन के इन चारों में से कुल डेढ़ सौ प्रश्न आ जाएंगे, यही तो बोला गया था, लेकिन ये नहीं बताया गया था कि किसके कितने प्रश्न आएंगे। तो परेशान मत होइए, जो मैं बता रहा हूं देखिएगा वही होने वाला है, ठीक है ना। ये मत बताइए, ये मत बोलिए कि हाँ मैं पेपर देख के आएंगे, मैंने पेपर बनाया है, लेकिन जो मैं बता रहा हूं वो अपने एक्सपीरियंस के आधार पर ही बता रहा हूं। आपके जीके के प्रश्न आएंगे अड़तीस, maths के प्रश्न आएंगे आपके अड़तीस, रीजनिंग के प्रश्न आएंगे आपके सैंतीस और हिंदी के प्रश्न आएंगे आपके सैंतीस। ये रहेगी संख्या, ठीक है ना, ये रहेगी संख्या, और इन सबको आप जोड़ दोगे तो आपका 150 आ जाएगा। और इन 150 के लिए जो मार्क्स दिए जाएंगे वो कितने दिए जाएंगे, एक प्रश्न के लिए एक प्रश्न बराबर यहां पे होगा आपका दो अंक, ठीक है ना। तो 150 प्रश्न में कितना हो गया, देखिए maths भी पढ़ा दी मैंने, हाँ 150 प्रश्न में कितना हो जाएगा आपका 300 अंक हो जाएगा। यानी कि पूरा का पूरा एग्जाम 150 क्वेश्चन पे बेस्ड होगा और उसके लिए मार्क्स आपको मिलेंगे कितने, 300 अंक मिल जाएंगे, ठीक है ना। अब एक बात यहां पे, चलिए अच्छा इतनी बात होगी तो वो आगे बताएंगे, ठीक है ना। हाँ, अब बात आती है आप लोगों की नेगेटिव मार्किंग की। क्या इसमें नेगेटिव मार्किंग होगी? हाँ, इसमें नेगेटिव मार्किंग होगी, क्योंकि इस हाँ कितनी होगी ये भी जान लीजिए, क्योंकि इसमें वन बाई फोर्थ होगी। वन बाई फोर्थ का मतलब जानते हैं कि एक प्रश्न के लिए यदि दो अंक आपको मिल रहे हैं और यदि आपने गलती से एक प्रश्न गलत कर दिया तो आपका 0.5 नंबर काट लिया जाएगा। समझ रहे हैं? यदि आपने एक प्रश्न भी गलत गलती से उसका आंसर आपने गलत कर दिया तो 0.5 अंक आपका सही वाले में से काट लिया जाएगा। गलत वाला जो है वो तो गया ही गलत हो गया, लेकिन जो सही वाला है ना उससे 0.5 काट लिया जाएगा, ठीक है ना। क्यों? क्योंकि आपने गलती की है। तो ध्यान दीजिएगा, परीक्षा में इतना कोशिश करिएगा कि एक भी प्रश्न का उत्तर गलत ना होने पाए। यदि आपको प्रश्न नहीं आता तो स्किप मार दीजिए, छोड़ दीजिए आप उसे, लेकिन उसके पीछे मत पड़िएगा, अरे यार लाओ तुक्का मार ले, तुक्का मारने के चक्कर में घर बैठ जाएंगे, ठीक है ना। और सरकार ऐसी है, देखी रहे एक नंबर की निकम्मी सरकार है, वैकेंसी दोबारा नहीं देने वाली, जैसे तैसे तो एग्जाम करा रही है दो साल में, ठीक है ना। तो देखिए इतनी बात क्लियर। अब आते हैं हमारे अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न क्या है? अब अगला प्रश्न आता है कि किस सब्जेक्ट पर ज्यादा ध्यान देना है जिससे सिलेक्शन हो जाए। ये तो भाई बहुत बड़ी बात है कि किस सब्जेक्ट पे ज्यादा हम ध्यान दें कि सिलेक्शन हो जाए, क्योंकि सब्जेक्ट तो चार हैं, डेढ़ सौ क्वेश्चन है, अब हम ध्यान कैसे देंगे। तो देखिए आइए थोड़ा सा इस पे चर्चा कर ली जाती है कि कैसे आपको ध्यान देना है। और जिस तरह से मैं बता रहा हूं, यदि आपने इस तरह से पढ़ लिया तो आपको कोई रोकने वाला नहीं है फिर सिलेक्शन में, ठीक है ना। देखिए मैंने आपको बताया कि जो आपका जीके वाला पोर्शन है वो 38 प्रश्न है, ध्यान दीजिएगा। फिर मैंने बोला कि जो maths वाला पोर्शन है, इस maths वाले में भी 38 क्वेश्चन है। फिर मैंने आपको बताया कि जो रीजनिंग का पार्ट है, इस रीजनिंग में 37 प्रश्न है, और हिंदी वाले में मैंने आपको बताया कि हिंदी वाले में भी आपके 37 प्रश्न है। बात क्लियर इतनी? अब एक बात ध्यान दीजिएगा, ये मैं किस आधार पर बता रहा हूं। देखिए जो आपका जेल वार्डर का जो आपका अभी जो वैकेंसी है जेल वार्डर फायरमैन की, ये पूरी की पूरी जो वैकेंसी है फायरमैन वाली, ये आधारित किस पर है? ये आधारित है यूपीपी कांस्टेबल पर। किस पे आधारित है? यूपीपी कांस्टेबल पर आधारित परीक्षा है, ठीक है ना। यानी कि सेम पोस्ट है आपकी, पोस्ट की बात करें तो वही सेम पोस्ट है, तो इसका एग्जाम पैटर्न भी वैसे ही होने वाला है। अब इसमें एक बात ध्यान दीजिएगा कि यदि आप यहां पर हिंदी की बात करें सैंतीस नंबर, सबसे ज्यादा आपको सब्जेक्ट पे फोकस करना है तो इसी पे करना है, क्योंकि हिंदी सबसे आसान है, सबको आती है, बचपन से पढ़ते आ रहे हैं। यदि आप इस सैंतीस में से सैंतीस नाक भी कर पाए तो या इसमें आप थोड़ी सी मेहनत करेंगे ना तो आप 35 नंबर आपका कहीं नहीं गया। और यदि इतना ना ला पाइएगा ना तो पेपर में छोड़ के घर बैठ के आ जाइएगा, ठीक है ना, गाड़ी पकड़िएगा और घर पहुंच जाइएगा। क्योंकि यदि हिंदी में आप 35 नंबर नहीं ला पाए तो अपना सिलेक्शन भूल जाइएगा कि मेरा सिलेक्शन तो अब नहीं होना है। क्यों नहीं होना है उसका भी सुन लीजिए रीजन क्या है। इसलिए नहीं होना है क्योंकि हर स्टूडेंट का हिंदी पोर्शन सबसे ज्यादा बेस्ट होता है, और यदि आपका ही हिंदी पोर्शन बेस्ट नहीं हुआ, आप इसी में डाउन हो गए, तो आगे तो भैया नहीं आपकी पार होनी नहीं है, मझधार में आप फंस जाओगे। तो आपको क्या करना है, सबसे ज्यादा फोकस आपको हिंदी पे करना है, ठीक है ना। अब कहां से करना है ये भी मैं थोड़ा सा हिंट दे दूं, क्योंकि आपको पता है कि मैं बहुत दिनों से हिंदी क्लास ले रहा हूं, यूपीएसआई लेवल की ले रहा हूं, ठीक है ना। आपके जेल वार्डर के लिए तो स्पेशली नहीं ली मैंने कोई, लेकिन अभी मैं आप बोलेंगे यदि तो मैं आपको कुछ क्लासेस दे दूंगा इसकी भी, ठीक है। लेकिन एक बात याद रखिएगा कि जो मैं यूपीएसआई लेवल पे हिंदी करा रहा हूं वो हिंदी कोई नॉर्मल हिंदी नहीं है कि मैं ऐसी क्वेश्चन उठाई करा दे रहा हूं। यदि जितनी मैंने क्लासेज करा दी हैं, टोटल 86 क्लासेज वहां पे हो चुकी हैं। 86 क्लासेज में मैंने जो प्रैक्टिस कराई है उन सारे क्वेश्चन की यदि आप प्रैक्टिस कर लेंगे तो मैं गारंटी दे रहा हूं कि 35 नंबर आपका फिक्स है, क्वेश्चन आपका बाहर नहीं जाने वाला है उसमें से, ठीक है ना। और साथ में मैंने कुछ और प्रीवियस ईयर की क्लासेज कराई जो यूपीएसआई में पूछे गए क्वेश्चन है। यदि आप यूपीएसआई के पूछे गए क्वेश्चन और प्लस मेरी प्रैक्टिस क्लास के क्वेश्चन आप सारी कर लेते हैं, ठीक है ना। अरे देख डालिए यार, कितना टाइम ही लगेगा। हाँ, यूट्यूब पे जब आप देखते हैं रिकॉर्डेड वीडियो उसमें पड़ी हुई है, आपको देखना है तो डबल स्पीड में आप भगा के देख लीजिए। आधे घंटे की वीडियो पंद्रह मिनट में खत्म करिए, एक घंटे की वीडियो आधे घंटे में खत्म करिए, तो सारे के सारे क्वेश्चन आप उठाए कर लें तो मैं गारंटी दे रहा हूं कि आपका यहां पे फिक्स है। अब इसके नंबर पे, ठीक है ना, देखो पहली बात तो ये हो गई कि आपको फर्स्ट प्रेफरेंस किस पे देना है, तो फर्स्ट प्रेफरेंस तो भैया ये वाली हो गई, इसको आपको पहले नंबर पे देना है। दूसरा नंबर जाएगा आपका किस पे, रीजनिंग पे जाएगा दूसरा नंबर। अब क्यों जाएगा रीजनिंग पे दूसरा नंबर, ये भी सुन लीजिए, क्योंकि रीजनिंग एक ऐसा सब्जेक्ट है जो बहुत आसान है, बहुत आसान है maths और जीके के मुकाबले। maths और जीके दोनों के मुकाबले में रीजनिंग आसान है, और इन तीनों में सबसे आसान हिंदी था, उसे मैंने सबसे पहले निकाल दिया। अब रीजनिंग में जो हमारे 37 क्वेश्चन है, अब एक बात और याद रखिएगा, maths यहां पे नाम का 38 है, केवल केवल नाम का 38 है। इस maths में भी, इस सिलेबस में आपके केवल और केवल 20 क्वेश्चन ही maths का आने वाला है, केवल केवल 20 क्वेश्चन। इस maths में भी उन्होंने लगभग जो आपके बचते हैं ना, ये कितने 18-20 क्वेश्चन, लगभग 18 क्वेश्चन बचते हैं ना, ये 18 क्वेश्चन भी इन्होंने रीजनिंग के डाल दिए हैं। तो एक प्रॉफिट मिला ना क्या, 37 क्वेश्चन यहां भी रीजनिंग के और 18 क्वेश्चन आपके यहां भी रीजनिंग के। यानी कि यदि आप रीजनिंग में फोकस करें तो देखिए कि टोटल कितने हो गए, आठ सात पंद्रह का पांच और तीन एक चार एक पांच, है ना, 55 क्वेश्चन हो गए। अब इन 55 क्वेश्चन में से यदि आप 50 भी ना कर पाए तो फिर मतलब नहीं है आपका, यानी अभी एक महीने का समय है, सिर्फ और सिर्फ प्रैक्टिस पे समय निकाल दीजिए, फालतू का समय मत लगाइए, केवल और केवल प्रैक्टिस पे। यदि अभी से आप प्रैक्टिस करना शुरू हो जाएंगे तो मैं गारंटी दे रहा हूं कि आप 50 क्वेश्चन रीजनिंग में कर ले जाएंगे, क्योंकि बहुत लेवल की रीजनिंग नहीं आती, बहुत आसान लेवल की आपकी रीजनिंग आती है, बहुत छोटे छोटे क्वेश्चन आते हैं जिसमें आपको टाइम भी नहीं लगता है। हाँ, थोड़ा सा कथन कारण कूट निष्कर्ष वाले जो आपके हैं, जिसे जिसे एनालिटिकल रीजनिंग आप लोग बोलते हैं, जैसे कथन एवं पूर्वधारणाएं हैं, कथन पर्याप्तता है, कथन निष्कर्ष हैं, सिलॉक्स है, इन चैप्टर को थोड़ा सा आप फोकस कर लीजिएगा। और मान लो यदि कोई क्वेश्चन ऐसा आ जाए आपके नहीं समझ में आ रहा तो 5 क्वेश्चन है ना, छोड़ दीजिएगा उसमें, जो टफ क्वेश्चन लगे उसे आप छोड़ दीजिएगा, फिर भी 50 क्वेश्चन आपके पास सेफ हैं, ठीक है ना, थोड़ी सी मेहनत करने पे। तो बेटा यहां देखो कितना हुआ, 50 और 30 कितना हुआ, 80 और 5 85 क्वेश्चन हो गया, ठीक है ना। अब बात आती है किसकी, maths की। तीसरे नंबर पे आपको फोकस क्या करना है, सॉरी तीसरे नंबर पे। अब देखो जिस बच्चे की जिस बच्चे की जीके अच्छी होती है, ध्यान देना, जिस बच्चे की जीके अच्छी है वो जीके को डालना तीसरे नंबर पे, और जिसकी maths अच्छी हो वो maths को डालना तीसरे नंबर पे। इसमें मैं ऑप्शन दे रहा हूं आप पे, या तो आप maths को तीसरे नंबर पे डाल दो या इसको तीसरे नंबर पे डाल दो, ठीक है ना, तीसरे, और फिर या तो चौथे पे डाल दो या फिर इसे चौथे पे डाल दो। इन दोनों को मैं ऑप्शन दे रहा हूं क्योंकि बहुत से ऐसे बच्चे हैं जिनको maths तो यहां से निकल जाती है ऊपर, तो जिसका maths निकल जाता है ऊपर वो इन 20 क्वेश्चन पे ज्यादा ध्यान देने की जरूरत नहीं है। आप ध्यान कहां दीजिए, आप 38 क्वेश्चन पे ध्यान दीजिए जीके के, ठीक है ना। और जिसकी maths ज्यादा अच्छी है तो भैया वो 20 क्वेश्चन में से आराम से कितना भी कुछ करेगा, आराम से वो 10 से 15 क्वेश्चन कर ले जाएगा, आराम से कर ले जाएगा, ठीक है ना, बिल्कुल आराम से, बिल्कुल बहुत बहुत आराम से भी करोगे ना तो भी आप 10 क्वेश्चन तो कर ले जाओगे, कंफर्म है, ठीक है ना। लेकिन यदि आपकी maths अच्छी नहीं है तो आप फिर कहां फोकस करेंगे, जीके पे। अब बात आती है कि जीके में सर कहां फो, फोकस करें, क्योंकि जीके तो बहुत बड़ी है, ये 38 क्वेश्चन सर बहुत बड़े हैं, हम फोकस कैसे करेंगे। तो ध्यान दीजिए फोकस कैसे करना है। इसमें आपको फोकस करना है पहला तो करंट अफेयर पे, ठीक है ना, पहला तो आपको फोकस करना है करंट अफेयर्स पे। अब करंट अफेयर्स कहां से पढ़ना है और कब तक की पढ़ना है, तो ज्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं है। देखो इस बार, इस साल तो कोविड नाइनटीन के कारण बहुत से जो महीने हैं वो तो स्किप हो जाएंगे, है ना, मार्च अप्रैल मई जून में कोई महत्वपूर्ण घटनाएं घटी नहीं है। तो आपको करना क्या है, आपको जनवरी 2020 से जनवरी 2020 से लेके और कहां तक, नवंबर 2020 तक की आपको क्या करनी है, करंट अफेयर पढ़ लेनी है। बहुत कम करंट अफेयर होगी, ठीक है ना, बहुत कम मिलेगी, बहुत ज्यादा नहीं मिलने वाली है। इस साल सबसे कम करंट अफेयर का सिलेबस होगा। दूसरे नंबर पे आपको रखना है यूपी स्पेशल, ठीक है ना, या ये कह दें यूपी जीके, ठीक है ना, दूसरे नंबर पे इसे रखना है, क्योंकि कांस्टेबल की परीक्षा में बहुत अच्छे स्तर का यूपी जीके पूछा गया था, ठीक है ना। तो आप यहां पे फोकस कर लेंगे, और यदि आप कहेंगे तो मैं आपको इस करंट अफेयर और जीके की एक पीडीएफ भी प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है ना। लेकिन यदि आप मैसेज करते हैं तो यदि आपको लगता है कि हाँ मैं कुछ अच्छा कंटेंट आपको दे सकता हूं तो आप मुझे व्हाट्सअप कर दीजिएगा, ठीक है ना। यदि मेरे पास 20 25 30 बच्चों को भी व्हाट्सअप आ गए तो मैं मेहनत करके थोड़ा सा आपको एक पीडीएफ प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है ना। तो यहां पे आप फोकस करिएगा। अब कहां फोकस करना है, अब यहां पे आपका कोई ऐसा पोर्शन नहीं है इन दो के अलावा जिसपे आप अपनी तरफ से फोकस कर पाए, क्योंकि बेटा फिर हिस्ट्री है, ज्योग्राफी है, इकोनॉमी है, पॉलिटी है, साइंस है, आप कितना जीके उठाओगे, ठीक है ना। फिर जीके के पोर्शन में स्पोर्ट्स में चले जाओ, वहां भी जीके मिल जाएगा। हाँ, उसके बाद आपके नदी नाले नहर पर्वत पठार ये सब आ जाते हैं, तो बहुत ज्यादा फोकस नहीं कर पाओगे। तो इन दो पार्ट पे आपको करना है, और बाकी जितना बचता है वो सिर्फ और सिर्फ आपको कहां लेके जाना है, सिर्फ और सिर्फ आपको प्रैक्टिस में लेके जाना है, ठीक है ना। तो अब जरा एक बार नंबर काउंट करिए कि 35 क्वेश्चन यहां पे मैं बता रहा हूं, 50 क्वेश्चन मैं आपको यहां बता रहा हूं, 50 और 35 कितना हुआ, 85 हो गया। 10 क्वेश्चन आपके यहां पे मैं कह रहा हूं, तो 95 क्वेश्चन आपने किया। अब आती है बारी जीके की, तो करंट अफेयर और यूपी जीके यदि आप कर लोगे तो मैं कह रहा हूं आप 15 से 20 क्वेश्चन यहां पे लगा लोगे, ठीक है ना। यदि मैं मिनिमम 15 क्वेश्चन भी आपका मान लेता हूं कि आप 15 क्वेश्चन भी लगा के ले गए तो कितना हुआ, कितना हुआ बेटा, ये 110 हो गया ना। 110 प्लस यदि नंबर पा गए ना तो मैं कह रहा हूं, मैं कह रहा हूं 1000% मैं कह रहा हूं, ठीक है ना, आपका सिलेक्शन कंफर्म है, आपका सिलेक्शन कंफर्म है। इससे ज्यादा मेरिट जानी नहीं है, जनरल की मैं बता रहा हूं, इससे ज्यादा मेरिट जानी नहीं है। इतने क्वेश्चन यदि आपने 110 क्वेश्चन आपने अपने कंफर्म कर लिए ना, इससे ज्यादा मेरिट तो जानी ही नहीं है, समझ गए ना। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। यदि कोई डाउट हो तो मुझे कमेंट करके बता दीजिएगा। इसमें अभी कोई डाउट हो इस स्ट्रेटजी पे आपको कोई भी डाउट है, क्योंकि पिछली बार 185 नंबर मेरिट गई थी, 185 का नंबर जानते हैं कितना हो जनरल की मेरिट, हाँ, यानी कि 90 से 95 के बीच में, 90 तो कुछ ज्यादा ही रही होगी, ठीक है ना। तो बेटा 110 कर लो, क्योंकि इस बार तो भाई मेरिट बढ़ेगी, हर साल बढ़ती है मेरिट, कोई भी एग्जाम होता है तो ज्यादा ज्यादा कितनी पहुंच जाएगी, 110 पहुंच जाएगी, इससे ज्यादा जानी नहीं है, ठीक है ना। तो इतना कम एफर्ट में और एक महीने के समय में इससे बेस्ट स्ट्रेटजी कोई हो ही नहीं सकती है। तो चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आप लोगों का नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपने ये पूछा था, देखिए ये कई बच्चे तो जानते नहीं होंगे, लेकिन कुछ बच्चों ने मुझे पूछा था, और वो क्या पूछा था कि बॉर्डर स्कीम लागू होगा या नहीं होगा। अब बहुत से बच्चों को तो यही नहीं पता होगा कि बॉर्डर स्कीम होती क्या है।
पता ही नहीं होगा कि सर ये बॉर्डर स्कीम होती क्या है। तो सुन लीजिए बॉर्डर स्कीम क्या होती है। देखिए जब आपका सिलेक्शन हो जाएगा, हो गया ना, बन गए ना, क्या बने हो, जेल वार्डर की फायरमैन, कमेंट करके बताओ जल्दी से। हाँ, सिलेक्शन। अब जब आपका सिलेक्शन हो जाएगा तब आपकी बात आती है किसकी, ज्वाइनिंग की बात आती है कि सर जब हम ट्रेनिंग कर लेंगे तो ट्रेनिंग खत्म करने के बाद हम अपनी ज्वाइनिंग कहां करेंगे, किस जिले में ज्वाइनिंग करेंगे, क्या हम अपने गृह जनपद में ज्वाइनिंग कर सकते हैं? नहीं कर सकते हैं। तो क्या हम अपने पड़ोसी जिले में कर सकते हैं? नहीं कर सकते हैं। इसी को बोलते हैं बॉर्डर स्कीम। यानी कि जो आपका जनपद है, जो भी आपका जनपद है, ठीक है ना, जो भी आपका जनपद है, जैसे सपोज that मैं इस समय प्रयागराज में खड़ा हूं, ठीक है ना, इस समय प्रयागराज में खड़ा हूं। अब प्रयागराज के आसपास के जनपद कौन से हैं? मान लो कोई स्टूडेंट प्रयागराज से, तो प्रयागराज में ज्वाइनिंग मिलेगी? नहीं मिलेगी। आपकी प्रतापगढ़ में ज्वाइनिंग मिलेगी? नहीं मिलेगी। क्यों? क्योंकि इसकी प्रयागराज की सीमा इससे टकराती है। इसी को बोलते हैं बॉर्डर स्कीम, ठीक है ना। इस प्रयागराज के आसपास के जिले जो प्रयागराज की सीमा से जुड़े हुए होंगे उनमें आपको ज्वाइनिंग नहीं मिलेगी। प्रतापगढ़ में आपको ज्वाइनिंग नहीं मिलेगी। आप पूछिए सर रायबरेली में मिलेगी? रायबरेली में भी आपको ज्वाइनिंग नहीं मिलेगी। फिर आप कहिए सर कौशाम्बी में मिल जाएगी, तो भैया आपको कौशाम्बी में भी नहीं मिलने वाली है। सर आप पूछिए सर चित्रकूट में तो मिल जाएगी ना, तो आपको चित्रकूट में भी नहीं मिलने वाली है, ठीक है ना। आप कहेंगे सर बनारस में तो मिल जाएगी ना, वाराणसी में भी आपको नहीं मिलने वाली है। आप कहेंगे सर मिर्जापुर में तो मिलेगी, नहीं बेटा मिर्जापुर में भी नहीं मिलने वाली है। यानी कि प्रयागराज की सीमा बॉर्डर जिस जिस जिले से मिलेगी उस जिले में आपको ज्वाइनिंग नहीं मिलने वाली है। इसी को हम लोग कहते हैं बॉर्डर स्कीम, ठीक है ना। अब जैसे यहां प्रयागराज है, इधर हम किधर पहुंच गए, ये रायबरेली है या प्रतापगढ़ है। अब इससे आगे जाएंगे तो लखनऊ मिल जाएगा, तो लखनऊ की सीमा रायबरेली से जुड़ी है लेकिन उसकी सीमा प्रताप सॉरी प्रयागराज से नहीं जुड़ी है। तो आपको लखनऊ में तो ज्वाइनिंग मिल जाएगी लेकिन आपको रायबरेली और प्रतापगढ़ में नहीं मिलने वाली है, ठीक है ना। तो इसी को बोलते हैं बॉर्डर स्कीम। अब अगला क्वेश्चन आप लोगों को क्या था? अगला क्वेश्चन आपका है कि क्या 2016 में फॉर्म भरने वालों को भी मौका मिलेगा या नहीं मिलेगा? तो बेटा बहुत से बच्चे ओवर कॉन्फिडेंस में भी हैं कि सर मिलेगा, क्यों परेशान है। तो बेटा सरकार साफ मना कर चुकी है कि यदि आपने 2018 में पैसा दिया है तो तो बात करिए और नहीं तो घर बैठिए। तो 2016 में यदि आपने फॉर्म भरा है तो आपको परीक्षा में बैठने नहीं दिया जाएगा, ठीक है ना। मौका मिलेगा नहीं मिलेगा तो भैया मौका नहीं मिलेगा, मौका नहीं मिलेगा, समझ रहे हैं, मौका नहीं मिलेगा। यदि आपने 2018 वाला फॉर्म नहीं भरा है तो आपको मौका नहीं मिलने वाला है, ठीक है ना। 2016 वाला पैसा चला गया, समझ रहे हैं, सरकार गांजा पी के फूक दी, योगी बाबा है ना, चलो अब अगला प्रश्न है कि सर इतने कम समय में पढ़ाई कैसे करें। देखो स्ट्रेटजी मैंने आपको बता दी कि पढ़ना कैसे है, ठीक है ना। अब कहां कहां से पढ़ना है वो भी ध्यान दीजिए, ज्यादा यूट्यूब के चक्कर में नहीं पढ़ना है। यूट्यूब में यदि आपको आना है, ध्यान दीजिएगा, देखिए यूट्यूब पे भी पढ़ने का तरीका है। नब्बे परसेंट विद्यार्थी तो यूट्यूब से पढ़ने का तरीका जानते नहीं कि यूट्यूब से पढ़ना कैसे होता है, उन्हें जानकारी ही नहीं है। यूट्यूब बहुत अच्छा साधन है, यूट्यूब एग्जाम की तैयारी करने के लिए सबसे बेस्ट साधन है, सबसे बेस्ट टाइम में और सबसे आ, बोलते हैं ना सटीक जानकारी देने वाला साधन है ये आपके पास। इससे बेस्ट हम लोग हम लोग जब पढ़े था ही नहीं ये, समझ रहे हैं? तब तो हम लोग जानते नहीं यार यूट्यूब भी कुछ होता है। तब तो डेटा मिलता था एक जीबी और पूरे महीने चलता था। हाँ, अब तो डेढ़ जीबी दो जीबी एक दिन में भी खत्म हो जाता है। तो समझ रहे हैं, वो जमाना था और आज का जमाना है, इस यूट्यूब पे आपको बहुत कुछ नहीं मिलने वाला है। लेकिन यदि आप क्या करिए, स्क्रॉल मत करिए, यानी कि अभी इस चैनल पे पढ़ रहे हैं, एक घंटे बाद उधर पहुंच गए, अगले घंटे उधर पहुंच गए, कल किसी और से पढ़ रहे हैं, परसों किसी और से पढ़ रहे हैं, ये मत करिए। एक घंटे बैठिए और आप ये डिसाइड करिए कि हाँ भैया मुझे maths इनकी पढ़नी है, तो आप फिर उसकी ही पढ़िए डेली, इधर उधर मत जाइए, समझ रहे हैं। यदि आपने रीजनिंग ढूंढ ली तो किसी एक बेस्ट टीचर को आप ढूंढ लीजिए। भाई बेस्ट टीचर आप ढूंढने में दो दिन लगा लीजिए, इससे ज़्यादा क्या समय लगाएंगे भाई, दो दिन में बहुत वीडियो मिल जाएंगे आपको, समझ रहे हैं। दो दिन में आपको डेढ़ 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 जीबी मिलेगा, तीन जीबी डाटा मिलता है, तीन जीबी में बहुत सारे टीचर्स की आप वीडियो देख लेंगे, बहुत सी वीडियो पड़ी हुई हैं। तो और हाँ, जितने छोटे लेवल के टीचर्स हैं, छोटे लेवल का मतलब है जिनका प्लेटफॉर्म छोटा है, आप उन पे जरूर पढ़िए। क्यों पढ़िए? क्योंकि वो मेहनत करते हैं आपको सिलेक्शन निकाल दिलाने के लिए। और जो बहुत बड़े बड़े हो जाते हैं ना, तो पुर पुर करते रह जाते हैं और फिर कुछ होता होता कुछ नहीं है वहां पे, समझ रहे हैं। तो देखिए अब यहां पे करना क्या है, अब यूट्यूब पे आपको सिर्फ और सिर्फ करना क्या है, तो सिर्फ और सिर्फ आपको प्रैक्टिस क्लास लेनी है, ठीक है ना, प्रैक्टिस क्लास लेनी है। और ध्यान दीजिएगा, कुछ चैनल हैं जो जीके की प्रैक्टिस करा रहे हैं, जीके की प्रैक्टिस कराते हैं, तो जीके की प्रैक्टिस वहां से जरूर कर लीजिएगा, ठीक है ना। और मुझे पता है आप लोग बेस्ट ढूंढ लेंगे, जहां पे आपको समझ में आ जाएगा, जहां पे आपको कंटेंट मिल जाएगा जेल वार्डर के लिए, ठीक है ना। एक बात और ध्यान रखिएगा कि आप लोग यदि किसी कोई जीके आपको पढ़ा रहा हो और आप वहां पे जेल वार्डर लिखा हुआ नहीं है, तो आप ये मत सोचिएगा ये जेल वार्डर के लिए नहीं है। जीके मतलब जीके होता है, समझ रहे हैं, जीके मतलब जीके होता है। ऐसा नहीं कि आप एनटीपीसी के लिए जीके पढ़ रहे हैं और जीके में कहा गया कि भैया भारत का पहला प्रधानमंत्री कौन है, जवाहरलाल नेहरू है, और जब आपको जेल वार्डर के लिए पढ़ाया जाएगा तो उसमें महात्मा गांधी को बता दिया जाएगा, ऐसा तो है नहीं है। तो एग्जाम के नेम से कंफ्यूज मत होइए करिए, इसी नाम से आप लोगों को बहुत गुमराह भी किया जाता है। तो जीके मतलब जीके, समझ रहे हैं? तो इस बात को ध्यान दीजिएगा। जीके आपको पढ़ना है यूट्यूब से, प्रैक्टिस भी आपको करनी है यूट्यूब से, लेकिन साथ में आपको पेपर आपका ऑफलाइन होना है, तो आपको ऑफलाइन प्रैक्टिस बहुत जरूरी है। यदि आप ऑफलाइन प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो आपको दिक्कत होने वाली है, समझ रहे हैं? ऑफलाइन प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो आपको बहुत ज्यादा दिक्कत होने वाली है और एग्जाम में आप इतने कम समय में आप एग्जाम में क्वेश्चन हल नहीं कर पाएंगे। अभी टारगेट क्या लगाना है? अभी जो आपको टारगेट लगाना है वो ये लगाना है टारगेट कि आप प्रतिदिन, प्रतिदिन यानी डेली, डेली आपको कसरत करनी है, डेली कसरत करनी है, समझ रहे हैं? डेली कसरत करनी है। कितनी बार? तो भैया दो बार करनी है। कब कब करनी है? एक करनी है सुबह में और एक बार करनी है शाम में। बात समझ गए ना मेरी? यानी कि एक प्रैक्टिस सेट लगाना है सुबह में और एक प्रैक्टिस सेट लगाना है शाम में, शाम या रात जब भी आपको समय मिले। एक दिन में दो प्रैक्टिस सेट सॉल्व करनी है, एक महीने का समय है, पचास साठ प्रैक्टिस सेट हल कर डालिए, आपकी स्पीड मेंटेन हो जाएगी, ठीक है ना। अब देखते हैं आपका अगला प्रश्न क्या था। अगला प्रश्न आप लोगों का है कि कितने प्रश्न सही होने चाहिए सिलेक्शन के लिए। तो भैया बहुत ज्यादा नहीं, मैंने आपको बताया ना एक सौ दस प्रश्न, एक सौ दस प्रश्न आप आपने कर लेते हैं, बहुत है, ठीक है ना, बहुत है, परेशान मत होइए इससे ज्यादा। अगला है, ये तो यार बहुत महत्वपूर्ण बात है, हाँ, कि कौन सी बुक और प्रैक्टिस सेट खरीदें, वरना पैसा बर्बाद हो जाएगा, इससे अच्छा मोमोज खा लेंगे शाम को, है ना। तो भैया परेशान मत होइए, खरीदना है ना, चलो अच्छा खरीद लो, ठीक है ना। वैसे मैं खरीदने की सलाह नहीं दे रहा था, लेकिन आप खरीदना चाह रहे हो चलो खरीद लो। अब खरीदना क्या है, बुक, बुक मत खरीदिएगा, ठीक है ना। खरीदना क्या है आपको, सिर्फ और सिर्फ प्रैक्टिस सेट खरीदना है, ठीक है ना। किसका खरीदना है, आप घटना चक्र का उठा लो, घटना चक्र का एक प्रैक्टिस सेट उठा लो जिसका जो टो के नाम से आता है, देख लेना इस बार मार्केट में आया कि नहीं आया, मुझे याद नहीं है, ठीक है ना। लेकिन घटना चक्र का ही आप प्रैक्टिस सेट उठाइएगा, बुक पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, इतने कम समय में आप बुक नहीं खत्म कर पाएंगे, ठीक है। नया मत पढ़िए बहुत ज्यादा, घटना चक्र की आप टो पढ़ लीजिए, ठीक है ना, इतने काम हो जाएगा। दूसरा, आप अब आइए करंट अफेयर की, सर करंट अफेयर कहां से उठाएं? तो यार देखो करंट अफेयर में यदि आप कहोगे, ठीक है ना, बहुत से बच्चे हैं, यदि मेरे पास मैसेज कर देंगे तो मैं करंट अफेयर में मेहनत करूंगा, वरना आप क्या करिएगा, मार्केट जाके कोई भी एक साल की जो मैगजीन आती है ना, जो एक साल की ईयरली मैगजीन होती है, वो कोई भी ईयरली मैगजीन उठाइएगा जो हिंदी भाषा में हो, क्योंकि आप लोग को हिंदी समझ में आएगी, ईयरली मैगजीन उठाइएगा और वो पढ़ लीजिएगा, ठीक है ना। और ये देख लीजिए कोई बहुविकल्पी में मिल जाए, इससे आपकी थोड़ा प्रैक्टिस भी हो जाए, उसको लीजिएगा, और ज़्यादा पैसा आपको खर्चा करने की जरूरत नहीं है। ज़्यादा हो ना तो मुझे दे दीजिएगा, ठीक है ना, ज़्यादा हो तो मुझे दे दीजिएगा, ज़्यादा खर्चा करने की जरूरत नहीं है आपको।
अब आती है अगली बात कि क्या pariksha drishti प्रकाशन के महत्वपूर्ण वन लाइनर जीके कैसे प्राप्त करें। मैंने आपको बताया था ना जीके के लिए, ठीक है ना, जीके के लिए आपको पीडीएफ कैसे मिलेगी। आपको करना क्या है, ज्यादा कुछ नहीं करना है आपको। एक कॉन्टैक्ट नंबर है seven eight double four double nine seven triple six, ठीक है ना, एक कॉन्टैक्ट नंबर ये है। दूसरा है nine three six nine four seven zero zero one zero, है ना, कुछ को तो याद हो गया होगा। तो इन दोनों में आप या तो कॉल कर दीजिएगा या फिर आप व्हाट्सएप कर दीजिएगा। तो एक मैं आप लोगों के लिए एक जीके की एक पीडीएफ बना दूंगा, ठीक है ना, वो पीडीएफ मैं आप लोगों को प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक है ना। उसमें सिर्फ यूपी स्पेशल नहीं, बहुत बाकी प्रश्न भी मैं डाल दूंगा, सारे सब्जेक्ट के होंगे आपके जीके के। तो कम समय में सिर्फ वन लाइनर पढ़ लीजिएगा, वन लाइनर से आपको बहुत फायदा मिल जाएगा, ठीक है। तो एक बात आपकी ये क्लियर हो गई, इतना कर लेंगे एग्जाम कहीं जाएगा नहीं, छूटेगा नहीं। अब दूसरा प्रश्न आपका क्या है कि गेस्ट पेपर कैसे मिलेगा और कितने मिलेगा। हाँ यार, ये तो महत्वपूर्ण बात है, ये तो मैं आपको बताने भूल गया। ये वैसे ऑप्शनल है, आप यदि चाहते हैं कि मेरे द्वारा बनाया गया गेस्ट पेपर आपके कुछ काम में आ सकता है, ठीक है ना, कंपलसरी नहीं कि नहीं आपको लेना ही लेना है। यदि आपको ऐसा लगता है कि मेरे पास थोड़ा बहुत ज्ञान है, ठीक है ना। हाँ एक बात और बता दूं, जो मैंने आप लोगों को कराया ना उसकी प्लेलिस्ट की मैं नीचे वो डाल दूंगा, एक प्लेलिस्ट डाल दूंगा मैं, ठीक है ना, हिंदी वाली। तो वहां पे आप जाके करिएगा क्या कि हिंदी का प्रैक्टिस सेट तो आप वहां से कर लीजिएगा। लेकिन यदि आपको ऐसा लगता है कि मेरे द्वारा जो प्रैक्टिस सेट बनाए गए हैं वो आपके कुछ काम आ सकते हैं, तो मैं आपको कितने दूंगा, मैं आपको कुल 20 प्रैक्टिस सेट देने वाला हूं, ठीक है ना, 20 प्रैक्टिस सेट देने वाला हूं, जो केवल और केवल प्रैक्टिस सेट नहीं है, वो गेस्ट पेपर है। क्या है वो? आपके गेस्ट पेपर हैं जो पिछली भर्ती परीक्षाओं में भी काम आए थे, और इस बार मुझे अंदाजा है कि जिस स्तर पे मैं बना रहा हूं वो स्तर आपकी परीक्षा में पक्का टकरा जाएगा, पक्का प्रश्न फंसेगा, इतनी गारंटी मैं दे रहा हूं, ठीक है ना, क्योंकि इस आधार पे वो बनाए गए हैं। और यदि आपको ऐसा लगता है कि हाँ वो आपके किसी काम में आ सकते हैं, तो वही नंबर जो व्हाट्सएप मैंने आपको दिए थे उस पर आप भेजिएगा, तो मैं आपको क्या करूंगा, मैं आपको एक डेमो टेस्ट भी दे दूंगा, seven eight double four double nine seven triple six और दूसरा nine three six nine four seven zero zero one zero. उनमें से आप किसी पे भी मुझे व्हाट्सएप कर दीजिएगा तो मैं आपको एक डेमो टेस्ट दे दूंगा, ठीक है ना, क्योंकि बेटा आप इतनी मेहनत की है, ठीक है ना, मेरी मेहनत का भले पैसा मत देना, ठीक है ना, क्योंकि एक डेमो टेस्ट तो मैं आपको मुफ्त में दे दूंगा कि हाँ भैया देख लो, मैं वास्तव में जितना बोल रहा हूं कि इससे मैं बोल ही रहा हूं कि कुछ काम भी होता है उसका, तो पहले आप वो पीडीएफ ले लीजिएगा, उसे देख लीजिएगा। और फिर यदि आपको ऐसा लगता है कि जो बाकी के 19 प्रैक्टिस सेट हैं, बाकी के जो 19 गेस्ट पेपर हैं उसकी आवश्यकता आपको है, तो आप मुझे बता दीजिएगा, मैं आपको दे दूंगा। एक नॉर्मल सा उसका शुल्क है, वो आप अदा कर दीजिएगा शिक्षण संस्थान के नाम पे, बाकी आपको प्रैक्टिस सेट शिक्षण संस्थान उपलब्ध करा देगी। अब कितना है वो सिर्फ और सिर्फ चार सौ निन्यानवे रुपए है, ठीक है ना। और हाँ, इसी में आपको मैं क्या करूंगा, प्रैक्टिस के साथ इसी में आपको गेस्ट पेपर भी मिल जाएगा और इसी में यूपी स्पेशल भी मिल जाएगा, ठीक है ना। तो अलग से आपको जाने की कहीं जरूरत नहीं है। अब देखें और भाई कोई क्वेश्चन आप लोगों का बचा है क्या? नहीं बचा भाई, बाकी आपका कोई क्वेश्चन नहीं बचा। मैं नंबर फिर से लिख दे रहा हूं, यदि किसी को याद ना हो, कोई नोट ना कर पाया हो तो seven eight double four double nine seven triple six और दूसरा था nine three six nine four seven zero zero one zero, ठीक है ना। इस पे आप कॉल या व्हाट्सएप कर दीजिएगा। क्लियर? आप कोई डाउट हो तो बता दो, कोई डाउट हो तो नीचे आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा, वरना इन दोनों नंबर पे आप कॉल या व्हाट्सएप करके, अ, जो भी आपके डाउट्स हों वो आप मुझसे पूछ सकते हैं। और यदि मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको कुछ भी बेनिफिट दे रही हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, और जो साथी आपके अभी भी अफवाहों में फंसे हुए हैं उन्हें वीडियो शेयर जरूर कर दीजिएगा, ठीक है ना। अब मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।